आज हम चकोर नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग सीखेंगे। ये है पेस्टिंग पेपर जिसे हम नेक में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर मार्क करने वाले हैं अढ़ाई इंच की चौड़ाई। गले की चौड़ाई हम अढ़ाई इंच ले रहे हैं और लंबाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। जैसे मुझे लंबाई रखनी है दस इंच के करीब, तो मैंने यहाँ पे दस इंच पे इस तरह से मार्क कर लिया है। और इसके बाद यहाँ से आपको नीचे से इसकी जो चौड़ाई ज़्यादा करनी है, ऊपर से हमने अढ़ाई लिया था, नीचे से हम साढ़े तीन के करीब ले रहे हैं, एक इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं। नीचे से एक इंच हम और एक्स्ट्रा ले रहे हैं, ये हमारी कटिंग के लिए होगा। तो अंदर वाला पार्ट जो है स्टिचिंग में चला जाएगा, बाहर से हम कट करेंगे, जैसे फोल्ड कर कर हम हेम करते होते हैं। तो इसे हम इस तरह से निशान लगा ले रहे हैं। चकोर नेक बहुत ईजी है और बिगनर्स हैं आप, आपको चकोर नेक कट करने में बहुत प्रॉब्लम आती है, तो आप इस तरह से कटिंग कर सकते हैं। चकोर नेक या फिर राउंड नेक जो भी है, उसमें नीचे से चौड़ाई उसकी बढ़ती होती है ताकि उसको फैलाव मिलेगा। जो हमारे ऊपर से नहीं लेकिन नीचे से इसके फैलाव के लिए हम इसको नीचे से एक्स्ट्रा कट करते होते हैं। इसके बाद हम अंदर वाला पार्ट भी कट कर लेंगे इस तरह से। अब इसे कट करने के बाद हमें इसके लिए कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। हम कोई भी आप गला तैयार कर रहे हैं तो कोई भी अंदर इसको फोल्ड करना है, इसलिए अगर आपके पास सेम कपड़ा नहीं है तो कोई भी कपड़ा आप इस तरह से लगा सकते हैं। इस तरह से आपको कपड़ा रख लेना है और बीडेड पिन से सिक्योर कर देना है। ये देखिए, इस तरह से आपको बीडेड पिन से सिक्योर कर लेना है। जब सारे सिक्योर हो जाएंगे अच्छे से, और बीडेड पिन हमारे लिए बहुत हेल्पफुल होता है, इसलिए मैं हमेशा आपको बोलती होती हूँ, आप BEGINNERS हो चाहे कोई भी, आपको अपने मशीन पे बीडेड पिन तो ज़रूर ही रखना है। और इस तरह से आपको सेट कर देना है। सेट करने के बाद अब इस पर हम सिलाई लगाएंगे। तो सिलाई हमें कहाँ से लगानी है, पहले हमें इसको अंदर से सिलाई लगानी है इस किनारे पर। अब ये सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़ा को कट कर देंगे, सिर्फ फोल्डिंग वाला कपड़ा ही रखेंगे। तो यहाँ से मैं एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दे रही हूँ और सिर्फ फोल्ड वाला कपड़ा ही रख ले रही हूँ। तो देखिए मैंने इतना एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया है। अब हमें सिलाई लगानी है इस तरह से फोल्ड करके।
इसके बाद ये है हमारा मेन कपड़ा, जिसमें हमारा अस्तर और मेन कपड़ा है। तो दोनों को पहले हमें ज्वाइंट करना होगा। ये अस्तर वाला पार्ट है और मेन कपड़ा, तो मेन कपड़ा को हम नीचे रख देंगे। तो जो मेन कपड़ा है वो हमारा होना चाहिए उल्टा, मतलब ऊपर से हम अस्तर ज्वाइंट कर रहे हैं, इसलिए पीरियड पिन से हम पूरा तरफ से सिक्योर कर देंगे और बड़ी सिलाई लगाकर हम चारों तरफ से इसको पैकअप कर लेंगे। इसके बाद हमें जितना एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उन सभी को काट के हटा देना है। कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा आपका नहीं रहना चाहिए, इससे फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है। इसलिए साइड से जितने भी एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है ना, मेन कपड़ा का या फिर अस्तर का, वो सबको आपको काट के हटा देना है। दोनों कपड़ा बराबर रहना चाहिए। फिर कपड़ा को इस तरह से फोल्ड कर लीजिए। देखिए इस तरह से आपको फोल्ड कर देना है और फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ से सेंटर पॉइंट निकाल लेना है। इसी तरह से आपको गले के पार्ट में भी इस तरह से फोल्ड करना है और सेंटर पॉइंट निकाल देना है। दोनों में आपकी सेंटर पॉइंट निकल जाएगी, तो इससे हमारे गले को अटैच करना आसान हो जाता है। फिर हम इसको सीधा करेंगे और ये दोनों ही जो हमारा कट पॉइंट है, इन दोनों कट पॉइंट को मिलाएंगे और इसके बीचों बीच आप चाहें तो एक सिलाई लगा सकते हैं। इसके बीचों बीच मैं यहाँ पर बीडेड पिन लगाने वाली हूँ, तो बीडेड पिन यहाँ पर हम इसके बीचों बीच लगा देंगे और ये अच्छे से सिक्योर हो जाएगा। तो यहाँ पर बीडेड पिन लगाने के बाद हमें डोरी को फिक्स करने के लिए एक निशान लगा लेना है। तो इस तरह से चार फिंगर को नापें या फिर इंची टेप से तीन इंच नाप कर आप इस तरह से निशान लगा लेंगे जहाँ पर हमें डोरी फिक्स करना है। तो जब भी हम गला अटैच करते हैं उसके साथ हम डोरी फिक्स कर देते हैं तो उसकी लुक काफ़ी अच्छी आती है, बाद में लगाने से उसका लुक अच्छा नहीं आता है। तो देखिए मैंने इसको यहाँ पर फिक्स करके और जहाँ पे डोरी होगा वहाँ पर तीन चार बार इस तरह से पक्की सिलाई कर देंगे। और अभी हम जो सिलाई लगा रहे हैं ना वो फ्यूजिंग पेपर यानी पेस्टिंग पेपर के ऊपर बिल्कुल नहीं लगा रहे हैं। ये सारी जो सिलाइयाँ चल रही हैं वो हमारा अस्तर, मेन कपड़ा मतलब जो गले का कपड़ा है और मेन कपड़ा पे ही सिलाई चल रहा है। आपका कोई भी पेस्टिंग पेपर के ऊपर सिलाई नहीं चलेगा। अगर पेस्टिंग पेपर के ऊपर सिलाई लगेगी तो उसकी फिनिशिंग बहुत ही ख़राब आती है, इसीलिए हम कोई भी जो है ना पेस्टिंग पेपर के ऊपर सिलाई नहीं लगाएंगे। इस तरह से सेकंड वाली डोरी को भी हम यहाँ पर रख कर फिक्स करेंगे और यहाँ पर भी दो तीन बार अच्छे से सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि डोरी टूटने का डर रहता है, इसलिए हम इस पर पक्का करेंगे सिलाई और बाकी सब सेम एक ही सिलाई चलेगी। तो ये इस तरह से सिलाई लगाने के बाद हम इसको अंदर वाले पार्ट को कट करेंगे। तो यहाँ से पिन को रिमूव कर दीजिए और इसके बाद आपको थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए इसको चकोर में इस तरह से कट करना है। जहाँ चकोर बना है वहाँ पे आपको कोन जैसा बना लेना है। देखिए अभी मैं दिखाती हूँ आपको कैसे। इस तरह से पहले कट कर लीजिए और यहाँ से भी इसको कट करके हटा दीजिए। इसके बाद आपको ये दोनों ही कोन में इस तरह से दोनों जो चकोर पार्ट है, कोन है, उसमें आपको कोन्स बना लेने हैं। और ये देखिए एक्स्ट्रा जितना कपड़ा होगा ना आपको हटाना है। अगर एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा तो वो फिनिशिंग अच्छी नहीं देती। इस तरह से कोन बना लिया और दूसरे साइड भी आपको कोन बना लेना है। छोटे छोटे कट्स पॉइंट लगा देने हैं। कट्स पॉइंट लगाने के बाद हम इसको पलट लेंगे अंदर की तरफ। अब इसमें देखिए पलटने के बाद अगर आप इसमें हेम करना चाहते हैं तो हेम कर सकते हैं, सिलाई करना चाहते हैं तो सिलाई के बाद आपको लेस लगाएंगे तभी अच्छा लगेगा। लेकिन जब भी आप चकोर नेक बनाते हैं ब्लाउज़ में तो चाहे सूट में, तो आप उसको हेम करें तो लुक उसका अच्छा आता है, चाहे गोल भी गला बनाते हैं। तो मैं इसे हेम करूँगी। तो यहाँ पर मैंने सुई धागा पहले से लगा कर रखा हुआ था और आपको हेम करना तो आता ही होगा कैसे हेम करते हैं। तो सिंपल सी बात है, हेम करने के लिए हम सिंगल धागा का यूज करते होते हैं, लेकिन बाई चांस क्या होता है कभी-कभी आपको धागा को मजबूत करने के लिए डबल धागा का भी यूज करना होता है।
तो इसी तरह से हमें सभी को इस तरह से गले को हेम कर लेना है। हेम सिलाई करने के बाद हम नीचे वाले पार्ट को पहले यहाँ पर प्लेट्स बनाएंगे। तो प्लेट्स जो हम बनाते होते हैं उसके लिए देखिए सबसे पहले आपको फिटिंग का निशान लगा लेना है। तो ये जितना जैसे ये इसकी फिटिंग जितनी है थर्टी है, तो थर्टी पे मार्क करने के बाद आपको टेप को इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद एक निशान लगाना है और यहाँ से आपकी प्लेट बनेगी। तो ये इसकी जो लेंथ है पाँच इंच रख लेंगे। आप चाहें तो साढ़े पाँच या फिर गले के ऊपर तक जाना चाहते हैं उससे इसकी फिटिंग अच्छी आती है। तो जितनी आप गले की डीप रखे हैं उससे ऊपर भी निशान लगा सकते हैं। इस तरह से कट लगाएंगे तो दूसरे साइड भी निशान लग जाएगा और दूसरे साइड हम इसको इस तरह से माप कर साढ़े पाँच पे निशान लगाएंगे, सॉरी पाँच पे निशान लगाएंगे और बस अब इसकी हम प्लेट बना लेंगे। तो इस तरह से आपको पता चल गया होगा कि प्लेट्स पीछे की कैसे लगाते हैं। जितना भी फिटिंग होगा उसके बाद आपको हाफ करना है उसका, और हाफ में ही दोनों प्लेट्स बनती होती है। तो नीचे से आपको एक इंच और ऊपर आते आते एकदम बारीक पतली कर लेनी है। दोस्तों दोनों साइड भी सेम इसी तरह से हम प्लेट बना लेंगे। तो प्लेट बना लिया है। यहाँ पर हमने गले को जो इस तरह से हेम भी कर लिया है और नीचे की पट्टी भी लगाकर आपको हेम कर लेनी है। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप सबको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank.